Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So West Bengal set paper one के फाइनल रिवीजन के लिए आज हम एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग यूनिट को कवर करेंगे जिसका नाम है Logical Reasoning. सो इस यूनिट में हम इंडियन लॉजिक का पार्ट भी कवर करेंगे एंड अगले 60 मिनट्स के अंदर मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि अगर जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं वो सभी एज इट इज़ आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। आप सभी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, तो आप इस सब में एंड तक बने रहिएगा।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए पेपर वन प्रिपरेशन पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसमें आप आसानी से 75 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप एक स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करते हो। एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इसमें हम कंप्लीट पेपर वन के फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स आपको देते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाने की मैं श्योरिटी देती हूँ। साथ ही फुल सिलेबस नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट में आपको 60 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लैंग्वेजेस में एंड इसमें से as it is questions exam में आते हैं। एंड ये मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली आप लोग एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हो। एंड साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ये सभी क्वेश्चंस रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, दो हजार रुपए। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा। एंड इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो सिलेबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स भी मिल जाते हैं। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डेफिनेटली छह महीने के अंदर अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में यही कोर्स मदद करेगा। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो। सो, सबसे पहले आपके सामने ये सिलेबस है और आप सभी स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि युक्ति युक्त तर्क यूनिट में आपके सिलेबस को दो हिस्सों में बांटा गया है। पहला हिस्सा है जिसमें कि हम लोग लॉजिक और वेन डायग्राम्स के बारे में देखते हैं और दूसरे हिस्से में हम इंडियन लॉजिक के बारे में देखते हैं। दोनों हिस्से बहुत इंपॉर्टेंट है। अपर पार्ट की अगर हम बात करें तो चार से पांच क्वेश्चंस इसमें से आ सकते हैं और तीन से चार क्वेश्चंस इस वाले पार्ट में से एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पर हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मैं सिंपल से सिंपल तरीके से सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी।
तो सबसे पहले Logical Reasoning में आपको पता होना चाहिए लॉजिक क्या होता है। देखो लॉजिक जो है इसको हिंदी में बोला जाता है तर्क। अब दो लोग अगर आपस में बात कर रहे हैं और एक व्यक्ति बहुत ही तर्क के साथ कोई बात आपको बताए, बहुत ही लॉजिक लगा करके कोई बात आपको बताए, तो आप उसकी बात को जरूर मानते हो। तो Logical Reasoning भी हमें यही बताता है कि अगर दो लोग या दो से ज्यादा लोग आपस में बात कर रहे हैं और उनकी बात का जो फाइनल कंक्लूजन है, जो फाइनल निष्कर्ष है, वो निकालने में Logical Reasoning हमें मदद करता है। सो Logical Reasoning का ये इंट्रोडक्शन था। अब इसमें पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है सिलोजिज्म, यानी कि सिलोजिज्म क्या होता है, इसमें हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स होती हैं एंड उन स्टेटमेंट्स को ध्यान में रखते हुए हमें कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष पर पहुंचना होता है। ओके, अब यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखिए, एग्जाम में क्या होता है, कुछ स्टेटमेंट्स ऐसी दी होती हैं जिसका कोई लॉजिक नहीं होता, जो कि इलॉजिकल सी होती है, जिनका कोई फाइनल मीनिंग नहीं निकल पाता। तो स्टूडेंट्स उसमें कंफ्यूज मत होना। सिलोजिज्म की खास बात यही है कि इसमें आप लोगों को स्टेटमेंट के जो स्टेटमेंट्स गिवन है उसके मीनिंग पर नहीं जाना है, बल्कि क्वेश्चन में क्या मांगा गया है, क्या पूछा गया है, डायरेक्टली उस पर जाना है। अब जैसे इसी एग्जाम्पल को देख लेते हैं, यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू। इन दोनों स्टेटमेंट्स को इकट्ठा बोलते हैं प्रीमाइसेस, ठीक है, प्रीमाइसेस इनको कहा जाता है। सो देखो इसमें कोई लॉजिक नहीं है। पहली बोलती है ऑल पेन्स आर पेंसिल्स, हर एक पेन क्या पेंसिल होता है? ऑल पेंसिल्स आर बुक्स, हर एक पेंसिल क्या बुक होती है? नहीं होती है। तो इसमें कहा गया है कि कई बार स्टेटमेंट्स और कंक्लूजन इलॉजिकल नजर आते हैं, अतार्किक नजर आते हैं, लेकिन सिलोजिज्म से संबंधित प्रश्नों का हल करते समय उम्मीदवारों को दिए गए कथनों को हंड्रेड परसेंट सत्य मानना चाहिए। ये एक ट्रिक है, ठीक है। अब देखो ये चीजें आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि प्रीमाइसेस क्या होते हैं। दो स्टेटमेंट्स हैं, दोनों स्टेटमेंट्स को प्रीमाइसेस बोला जाता है और कंक्लूजन जो होता है वो होता है निष्कर्ष। Okay, premises consist of two parts. अब देखो प्रीमाइसेस को भी दो हिस्सों में बांटा गया है, एक स्टेटमेंट को भी दो हिस्सों में बांटा गया है। पहला है सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, यानी कि विषय और विधेय। सब्जेक्ट क्या होता है? अब जैसे ये वाली पहली स्टेटमेंट है ऑल पेन्स आर पेंसिल्स, ठीक है। सो इसमें ये जो पेन्स है ये होता है सब्जेक्ट, यानी कि किसी भी स्टेटमेंट में पहला जो शब्द होता है वो सब्जेक्ट होता है, विषय होता है, और दूसरा जो होता है वो होता है प्रेडिकेट, यानी कि विधेय। तो पहला हमेशा, जैसे इस वाले स्टेटमेंट में ये सब्जेक्ट है, विषय है, बुक्स क्या है, ये विधेय है, यानी कि प्रेडिकेट है। तो ये चीजें आपको क्लियर हो गई। इसके बाद दूसरी चीजें आती हैं मिडल टर्म, माइनर टर्म और मेजर टर्म, प्रमुख पद, लघु पद और मध्य पद। एग्जाम में ये पद आपको ढूंढने के लिए पूछा जाता है, आपको पूछा जाता है कि इस तरीके से एग्जाम्पल दिया होगा, आपको बताना है कि इसमें से मिडल टर्म बताइए। एक मैं आपको बताती हूँ, उसके बाद होमवर्क क्वेश्चन दूंगी जिसका आंसर मुझे कमेंट करके बताओगे, ठीक है।
सबसे पहले मिडल टर्म की बात करते हैं। मिडल टर्म होती है एक कॉमन टर्म, ठीक है। देखो इसमें क्या है, all pens are pencils, all pencils are books. So दोनों स्टेटमेंट्स में, इसमें हमने कंक्लूजन को नहीं देखना है, ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट्स में कॉमन क्या है, कॉमन है पेंसिल, ठीक है। तो पेंसिल्स क्या हो गई, पेंसिल्स यहाँ पर आ गई middle term. Okay, middle term को क्या कह, कहते हैं, मिडल टर्म को कहते हैं मध्यम पद। In a syllogism a middle term is a term that appears in both the premises. ये दोनों ही प्रीमाइसेस में है, दोनों ही स्टेटमेंट में है, लेकिन कंक्लूजन में नहीं है। देखो पेंसिल्स आपको कंक्लूजन में नहीं दिखेगा। तो ये मिडल टर्म की इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है जो कि एग्जाम में पूछी गई है। मिडल टर्म एक ऐसी कॉमन टर्म होती है जो कि दोनों स्टेटमेंट में दिखती है लेकिन कंक्लूजन में नहीं दिखती, निष्कर्ष में नहीं दिखती। सो, यहाँ पर हमारे पास मिडल टर्म क्या हो गई, मिडल टर्म हो गई पेंसिल्स। उसके बाद आती है मेजर टर्म। मेजर का मतलब क्या होता है, बड़ा होता है, प्रमुख होता है। सो, प्रमुख जो चीज होती है उसको सबसे ऊपर लिखते हैं, ठीक है, प्रमुख चीज सबसे ऊपर होती है। सो इसमें देखो ये तो मिडल टर्म है, तो मेजर टर्म क्या है, पेन्स है। मेजर टर्म क्या है, पेन्स है। इसको कैसे हमने देखा, पहली स्टेटमेंट में जो दो शब्द है, एक को पहले हम मिडल टर्म मान लेंगे, जो बचा बाकी दूसरा वो होता है मेजर टर्म। उसके बाद आता है minor term. So minor term होती है हमेशा सेकंड स्टेटमेंट में, मेजर टर्म हमेशा फर्स्ट स्टेटमेंट में होती है, माइनर टर्म हमेशा सेकंड स्टेटमेंट में होती है। एंड इसमें भी मिडल टर्म जो है, एक शब्द मिडल टर्म आ गया, इसको हटा देंगे, जो दूसरा बाकी बचा वो हो गया माइनर टर्म्स। सो बुक्स यहाँ पर है माइनर टर्म, ठीक है, प्रमुख पद, माइनर टर्म मतलब लघु पद और मिडल टर्म मतलब मध्यम पद। डेफिनेशंस पर एक बार जाते हैं। The term in a syllogism that is the predicate of conclusion is known as major term. अब देखो मेजर टर्म का एक और यहाँ पर रूल क्या है, इसमें कहा है कि प्रेडिकेट ऑफ कंक्लूजन, कंक्लूजन का प्रेडिकेट क्या है, कंक्लूजन का प्रेडिकेट जो है वो हमारे पास मेजर टर्म होती है। ओके, अब यहाँ पर एक मैं आप लोगों को होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ। ऑल डॉग्स आर कैट्स, रुको इसको इस तरीके से लिखते हैं हम अच्छे से। All dogs are cats, all cats are lions, therefore All dogs are lions. ठीक है, सो ये है स्टेटमेंट वन यानी कि प्रीमाइस वन, और ये है स्टेटमेंट टू, और ये है कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष। इसमें कहा गया है हर कुत्ता बिल्ली होता है और इसमें कहा गया है हर बिल्ली शेर होता है, और कंक्लूजन बोलता है इसका मतलब ये है कि हर कुत्ता शेर होता है। ठीक है, सो अब इसमें आप मुझे सिर्फ बताइए मिडल टर्म कौन सी है, मिडल टर्म इनमें से कौन सी है, ये मुझे बताइए कमेंट करके। ठीक है, कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, जरूर बेझिझक पूछिएगा, आप सबका रिप्लाई मैं हमेशा की तरह जरूर करूंगी। अब यहाँ पर एक चीज और आती है, देखो पहले वाली जो हमने स्टेटमेंट्स देखी उसमें आपने एक शब्द नहीं देखा होगा जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया, वो शब्द क्या है? वो शब्द है देयरफॉर। सो किसी भी स्टेटमेंट में, इसको नोट कर लीजिए, किसी भी स्टेटमेंट में अगर आपको हेंस, देयरफॉर, सो, ठीक है, इस तरीके के कुछ टर्म्स नजर आते हैं, इसका मतलब है कि वो हमें कंक्लूजन बता रहा है, वो हमें दो ऊपर की बातों का निष्कर्ष बता रहा है। ओके, सो ये होमवर्क क्वेश्चन है, मिडल टर्म बताइए मुझे। अब देखो इसमें एक चीज और दी है, this is also known as cancelling terms and in Indian logic इसको रीजन या हेतु बोला जाता है। हेतु भी अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम आगे कवर करेंगे। रीजन को, किसी भी चीज का जो कारण होता है उसको इंडियन लॉजिक में यानी कि संस्कृत वर्ड्स में हेतु कहा जाता है, इसको नोट कर लीजिए। ओके, अगला जो स्टेटमेंट है ये है, आप लोगों ने सिलेबस में देखा है classical square of opposition, rules of syllogism. ठीक है, रूल्स ऑफ सिलोजिज्म से ही हम क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन पर जाते हैं। ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आगे आपको और भी आसानी हो जाएगी। तो सबसे पहले इसमें चार चीजें होती हैं, ठीक है, देखो यहां से हम देखते हैं चार चीजें होती हैं, A, E, I and O. A का मतलब होता है ऑल, ई का मतलब होता है नो, आई का मतलब होता है सम और ओ का मतलब होता है सम नॉट. ठीक है, ये चार चीजें होती हैं ए, ई, आई, ओ। अगर मैं आपको बोलूं कि ऑल बुक्स आर पेन्स, तो इसका मतलब है कि ये कौन सी स्टेटमेंट है, ए वाली स्टेटमेंट है। अगर मैं आपको बोलूं no books are pens, no आ गया मतलब ये ई वाली स्टेटमेंट है। अगर मैं आपको बोलूं some books are pens, some मतलब आई, ठीक है, और लास्ट में आता है हमारे पास ओ, ओ में स्टेटमेंट होती है some books are
not pens. ये चीजें याद हो गई, ए ई आई ओ। अब ए ई आई को ऐसे नहीं लिख सकते आप कि ए आई ओ ई लिख दिया, ये बिल्कुल गलत मेथड है। इसको ऐसे कभी भी नहीं लिखना। इसको लिखने का एक तरीका होता है, अगर वो तरीका यूज करोगे तो और इजी हो जाएंगी चीजें। इसको ऐसे लिखा जाता है ए ई आई एंड ओ। अगर ऐसे लिखना समझ गए तो आगे की चीजें समझ लो आपकी ट्वेंटी परसेंट क्लियर हो गई हैं, ठीक है। अब देखो इसमें कहा गया था all S R P, all subjects are predicate universal. अब देखो यूनिवर्सल क्या होता है, अफर्मेटिव क्या होता है, क्वालिटी और क्वांटिटी क्या होता है, ये भी आपको बताती हूँ। अब मेरे पास एग्जाम्पल के साथ आगे बढ़ते हैं। मेरे पास सौ बुक्स हैं, ठीक है। मैंने बोल दिया कि ऑल बुक्स आर पेन्स, यानी कि सभी किताबें, सभी का मतलब यूनिवर्सल, जितनी भी चीजें हमारे पास हैं जब सबको लिया जाएगा तो वो यूनिवर्सल होगा। एंड क्योंकि ये स्टेटमेंट पॉजिटिव है, इसमें नो शब्द का प्रयोग नहीं किया गया, तो वो अफर्मेटिव हो गई, तो ये अफर्मेटिव हो गई। अब जैसे देखो इसमें नो लिखा है, इस वाली स्टेटमेंट में नो है, इस वाली स्टेटमेंट में नो है, तो ये नेगेटिव है। तो नेगेटिव और पॉजिटिव, किसी पर्सन का बिहेवियर नेगेटिव है या पॉजिटिव है, ये उसकी क्वालिटी बताता है, ठीक है। सो क्वालिटी क्या होती है, दो प्रकार की होती है। अफर्मेटिव मतलब पॉजिटिव क्वालिटी, नेगेटिव जहां पर नो वर्ड आ गया वो नेगेटिव क्वालिटी। एग्जाम में आता है, याद कर लीजिए। उसके बाद आता है क्वांटिटी, यानी कि कितने। अगर मैंने बोला कि सौ बुक्स में से मैंने सौ ऑल सेलेक्ट कर ली, तो इसका मतलब है कि क्वांटिटी कितनी है, सारी है, तो यूनिवर्सल, सबको ले लिया। नो में बोल दिया यानी कि सौ में से मैंने एक को भी नहीं लिया, जीरो, तो ये भी किसी को भी नहीं लिया, सबको ही छोड़ दिया, तो वो भी यूनिवर्सल होता है। सम यानी कि सौ में से कुछ को लिया, सौ में से पचास सेलेक्ट किए, सौ में से चालीस सेलेक्ट किए, तो वो क्या हो गया, वो पर्टिकुलर हो गया। वैसे ही सम नॉट, सम जहां पर आ गया वो पर्टिकुलर है, बस सीधा याद रखिए। जहां पर सम आ गया वहां पर पर्टिकुलर होगा, बाकी जगह यूनिवर्सल होगा। जहां पर नो आ गया वो नेगेटिव होगा, बाकी के अफर्मेटिव होंगे। इतना सा याद रखना है, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन पर, जिसमें है विपक्ष का शास्त्रीय वर्ग। अब इस टॉपिक में से हंड्रेड परसेंट आपको एक या दो क्वेश्चंस एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे। नोट कर लीजिएगा हर एक चीज को, अगर नहीं पढ़ा है, इजी है, बहुत इजी है। देखो ए ई ए आई ए ई ओ आई का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, ए ई आई ओ के कॉन्सेप्ट से ही आगे को बढ़ते हैं तो हम आते हैं क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन पर। इसमें हमें ये ए ई आई और ओ के बीच में रिलेशनशिप बताता है। अब ये हमें बताता है कि अगर हम ए को यानी कि
ऑल वाली टर्म को ई वाली टर्म यानी कि ई वाली टर्म यानी कि नो वाली टर्म के साथ जोड़ें या फिर इनके बीच में रिलेशनशिप देखें तो क्या होगा। जैसे कि अगर मैं बोल देती हूँ ऑल पेन्स आर पेंसिल्स और दूसरी तरफ मैं बोल देती हूँ नो पेन्स आर पेंसिल्स। पहले मैंने बोला सभी पेन पेंसिल हैं, दूसरे में बोला कोई भी पेन पेंसिल नहीं है, तो ए और ई वाली स्टेटमेंट है। तो आपको लगता है कि दोनों स्टेटमेंट्स एक साथ ट्रू हो सकती हैं? नहीं हो सकती। तो एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर देखो हम बात कर रहे थे क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन की, उसमें इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सबसे पहले रिलेशनशिप के बारे में हम लोग बात करेंगे कि ए का आई के साथ, ए का ई या ओ के साथ क्या रिलेशनशिप होता है, ये सब चीजें हम लोग देखेंगे, ठीक है। सो देखो अच्छे से इस चीज को सुनिएगा, समझिएगा। ओके, सो यहाँ पर देखो ए और ओ के बारे में सबसे पहले देखते हैं। ये सबसे इजी रिलेशनशिप है। देखो ए और ओ कॉर्नर्स को मैच कर रहे हैं, वैसे ही ई एंड आई ये भी दोनों एक दूसरे के कॉर्नर्स के साथ मैच हो रहे हैं। ये जो रिलेशन है इधर का इधर के साथ, इधर का इधर के साथ, ये जो रिलेशनशिप होता है इसको कॉन्ट्राडिक्टरी रिलेशनशिप बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कॉन्ट्राडिक्टरी रिलेशनशिप, ठीक है। एक सेकेंड आप लोग रुकिए, मैं आप लोगों को और चीजें आसान करके देती हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए, ऐसे याद रखिए, पहला रिलेशनशिप है ए का ओ के साथ और ई का आई के साथ, ठीक है। ये होते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी रिलेशनशिप। कॉन्ट्राडिक्टरी का मतलब होता है कॉन्ट्राडिक्ट, यानी कि एक दूसरे के ऑपोजिट, ठीक है। इसमें एक दूसरे के ऑपोजिट का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर ए वाली स्टेटमेंट को हमने बोल दिया कि ये बिल्कुल सत्य है, तो डेफिनेटली सी बात है, बिल्कुल पक्की बात है कि ओ फॉल्स ही होगा। लेकिन अगर हमने माना था कि ए फॉल्स है तो इसका मतलब है कि ओ ट्रू होगा। ये एक दूसरे के ऑपोजिट है। एक फ्रेंड ने बोल दिया कि मैं जा रही हूं, तो दूसरी ने बोला मैं नहीं जाऊंगी। अगर दूसरी ने बोला होता कि मैं नहीं जाती, तो पहली वाली बोलती कि मैं तो पक्का जाऊंगी। वही हिसाब यहाँ पर, ये कॉन्ट्राडिक्टरी है, एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट काम करते हैं। Same goes for E and I. E अगर ट्रू है तो आई हमारे पास फॉल्स हो जाएगा, ई अगर हमने मान लिया फॉल्स है तो आई हमारे पास ट्रू हो जाएगा। ये एक दूसरे के ऑपोजिट है, ठीक है।
एक अगर ट्रू है तो दूसरा हमेशा फॉल्स होगा, एक अगर फॉल्स है तो दूसरा हमेशा ट्रू होगा। ये स्टेटमेंट है। एंड यहाँ पर ये भी ध्यान रखिए कि रिलेशनशिप जो है ए का ओ के साथ ही होगा, ई का आई के साथ ही होगा, जो मैंने अभी आपको बात बताई। इसको कॉन्ट्राडिक्टरी बोला जाता है। इसी के साथ अब दूसरा रिलेशनशिप कौन सा है, दूसरा लेकर चलते हैं हम कॉन्ट्ररी, ए और ई का रिलेशनशिप। ठीक है, इसको नोट इस तरीके से कीजिए, ए का रिलेशनशिप ई के साथ। ठीक है, ई आपको किसकी तरह दिखता है? ई जो है वो देखने में किसके जैसा है? एफ के जैसा है। ट्रिक बता रही हूँ, ई दिखने में एफ के जैसा है और एफ का मतलब होता है यहाँ पर फॉल्स। ठीक है, सो ए और ई का रिलेशनशिप हमें ये बताता है कि ये दोनों चीजें एक साथ में फॉल्स हो सकती हैं, एक साथ में झूठी हो सकती हैं, लेकिन एक साथ में सत्य कभी भी नहीं हो सकती। तो ए और ई का रिलेशनशिप क्या होता है? False together but not true together. ठीक है, तो ये रिलेशनशिप है ए और ई का। अगला रिलेशनशिप, अब देखो अगला रिलेशनशिप क्या है, इसका ऑपोजिट है। ऊपर वाला अगर कॉन्ट्ररी था तो नीचे वाला सब कॉन्ट्ररी है, आई एंड ओ। ठीक है, so I and O, contrary का उल्टा सब कॉन्ट्ररी। तो इसमें क्या होगा, आई किसके जैसा दिखता है? देखो आई किसके जैसा दिखता है, टी के जैसा दिखता है ना। और ई देखो, इसको ऐसे याद रखो, ई एफ के जैसा दिखता है मतलब फॉल्स, आई टी के जैसा दिखता है मतलब ट्रू। तो आई एंड ओ में रिलेशनशिप ये हो सकता है कि ये दोनों हमेशा एक साथ ट्रू हो सकते हैं, लेकिन कभी भी एक साथ फॉल्स नहीं हो सकते। ओके, नोट कर लिया। इसके बाद फिर अगला रिलेशनशिप पे अगर जाएंगे तो ये रिलेशनशिप आ जाएगा ए और आई का, ई एंड ओ का। ये क्या है, ये दोनों सब ऑल्ट्रेशन है। ये तो कॉन्ट्ररी और सब कॉन्ट्ररी था ना, इसलिए इनके अलग अलग रूल्स थे। अब ये दोनों सब ऑल्ट्रेशन है तो ए से आई, ई से ओ का सेम रिलेशनशिप ही रहता है। ठीक है, सो इस रिलेशनशिप को हम कैसे लिखेंगे, ए से आई। ठीक है, ए से आई, ए से आई की ओर अगर हम लोग जाएंगे तो क्या होगा, अगर ए ट्रू है, अगर ए ट्रू है तो ये क्या करेगा, ये आई को भी ट्रू बना देगा। ठीक है, डाउनवर्ड।
डाउनवर्ड डायरेक्शन में। इसको आप इस एग्जाम्पल के साथ याद रख सकते हो कि जो हमारे सीनियर हैं, ठीक है, सीनियर्स हैं, वो अगर सत्य की राह पर चलते हैं, वो अगर सत्य की राह पर चलते हैं तो हम उनके जूनियर्स हैं, हम भी उनको देख देख कर सत्य की राह पर ही चलने लग जाएंगे। तो ऊपर से सीनियर से जब नीचे की ओर आएंगे, ऊपर वाला अगर सत्य है तो वो नीचे वाले को भी सत्य बना देगा, ए ट्रू है तो वो आई को भी ट्रू बना देगा, ठीक है। लेकिन नीचे से, अगर नीचे से ऊपर की ओर जाएं, नीचे वाला अगर झूठा है तो वो ऊपर वाले को भी झूठा साबित करने की पूरी कोशिश करेगा। इसका मतलब क्या है, इसको ऐसे याद रखिए कि इसका मतलब है कि अगर आई फॉल्स है तो वो ए को भी फॉल्स बनाने की पूरी कोशिश करेगा, वो ए को भी पूरा फॉल्स बना ही देगा। ओके, नेक्स्ट आ जाता है relationship between E and O. So E अगर ट्रू है, सेम फॉलो होगा पैटर्न कि ऊपर वाला सत्य है तो वो नीचे अपने जूनियर्स को भी सत्य साबित करेगा, तो वो ट्रू किसको बना देगा, ओ को भी ट्रू बना देगा। लेकिन वहीं अगर ओ फॉल्स है तो ई का क्या हो जाएगा, ई का कुछ भी नहीं होगा। इस तरीके की कंडीशन एग्जाम में आती भी नहीं है एंड ये हमेशा ऑलवेज डाउटफुल कंडीशन की कैटेगरी में ही काउंट किए जाते हैं। ओके ओके, सो अभी तक I hope बिल्कुल क्लियर है चीजें। ये जो मैंने ए ई आई ओ का कॉन्सेप्ट, ए ई आई को ए ई आई ओ के बीच में रिलेशनशिप अभी तक बताया, इसमें से श्योर एक या दो क्वेश्चंस एग्जाम में आपको आएंगे। इस वाली स्लाइड को नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। एग्जाम्पल्स के साथ देखते हैं चीजों को। एक ही एग्जाम्पल बताऊंगी, बाकी हमने ऑलरेडी सेशंस में डिस्कस किया है। अगर मेरे पास स्टेटमेंट है ऑल बुक्स आर पेन्स, ठीक है, और दूसरी स्टेटमेंट है नो बुक्स आर पेन्स। इसमें हमने क्या बोला था, ए और ई में दोनों एक साथ फॉल्स हो सकते हैं लेकिन एक साथ ट्रू नहीं हो सकते। इसको मैंने बोल दिया कि ऑल बुक्स आर पेन्स की हाँ भाई सच में सभी किताबें पेन जैसी दिखती हैं, लेकिन दूसरी तरफ मैंने बोल दिया और book no books are pen, तो दोनों सत्य एक साथ नहीं हो सकती क्योंकि मैंने यहाँ पर ऑल बोला, यहाँ पर नहीं बोला, लेकिन ये दोनों एक साथ फॉल्स हो सकती है। तो ऐसे एग्जाम्पल्स आएंगे और आपको एज इट इज डेफिनेशंस दी जाएंगी जो कि अभी तक मैंने बताई है। ओके, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको डाउट रहता है ई और ओ वाले कॉन्सेप्ट में, है ना, ई और ओ वाले में डाउट रहता है, तो इसको ऐसे याद रखिए। देखो ए से
ई और ओ, ए एंड आई, ठीक है। ए से आई की ओर एक बार जा रहे हैं, एक बार यहाँ से वापस आ रहे हैं, ठीक है। सो इसमें हम मैं कलर्स चेंज करके बता रही हूँ ताकि क्लियर हो जाए चीजें। ए से आई की ओर, आई किसके जैसा दिखता है? टी के जैसा दिखता है, तो ए से आई की ओर जा रहे हैं तो ये ट्रू हो जाएगा। आई से ए की ओर जा रहे हैं तो ये उसका उल्टा है तो फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। ए से आई की ओर गए, आई टी जैसा दिखता है तो ट्रू की ओर ये हमें लेकर जा रहा है, सत्य की ओर लेकर जा रहा है। Same with E and O, ठीक है। ये वाला अगर क्लियर हो गया तो ई एंड ओ पे भी आपने सेम चीज को फॉलो करना है। अब देखो यहाँ पर ये एग्जाम्पल्स हैं। All the students clear their examination, यानी कि ए। फ्यू, फ्यू का मतलब होता है some. Few students did not clear their examination, यानी कि ये है सम नॉट। सम नॉट क्या होती है? ओ। तो यहाँ पर पहले आपको पता चल गया ए और ओ वाली स्टेटमेंट है, तो ये कौन सी स्टेटमेंट है? ए और ओ वाली स्टेटमेंट कौन सी होती है? कॉन्ट्राडिक्टरीज होती है। ये हमने अभी डिस्कस किया यहाँ पर, ए और ओ कॉन्ट्राडिक्टरी। सेम क्वेश्चन में अगर आपको दिया होता कि all the students clear their examination and ये कहा होता no student clear their examination, तो ये हो जाता ए और ई। ए और ई कौन से स्टेटमेंट्स होती है? ये होती है contrary statements. Okay, I hope clear है कैसे क्वेश्चंस आते हैं। देखो यहाँ पर विरोधाभास इसको कहा जाता है, कॉन्ट्राडिक्टरीज को। नेक्स्ट है, in which of the following propositions both can be true simultaneously. देखो ये भी अभी मैंने बताया, दो स्टेटमेंट्स हैं जो कि एक साथ ट्रू हो सकती हैं but they can not be false together, वो एक साथ फॉल्स नहीं हो सकती। कौन सी होती है वो दो स्टेटमेंट्स? वो होती है सब कॉन्ट्ररी। अभी हमने पढ़ा सब कॉन्ट्ररी क्या होती है, ट्रू हो सकती है एक साथ पर फॉल्स नहीं हो सकती। ट्रू हो सकती है, आई टी जैसा दिखता है तो ट्रू हो सकती है, ई एफ जैसा दिखता है तो फॉल्स हो सकती है। ओके, बहुत इजी है, बहुत इजी है। अगर आपको ये ट्रिक समझ आ गई है मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिए स्टूडेंट्स, ठीक है। प्लीज मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि क्या ये ट्रिक्स आपको समझ आ रही है। अगर नहीं आ रही है, कोई भी डाउट है तो मैं सेम वीडियो पर सेम सेशन आपके लिए लाइव लेकर आऊंगी ताकि आपके डाउट जो है वो साथ-साथ में क्लियर होते रहे, ठीक है। अगर क्लियर हो रही है तो हमेशा की तरह कमेंट करके मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि मैं इस तरीके की सीरीज आपके लिए कंटिन्यू रख सकूं। एंड, uh, इसके अलावा किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पर, किसी भी पर्टिकुलर यूनिट पर, किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर पर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए एग्जाम से पहले तो मुझे वो भी बता दीजिए। रिक्वेस्ट आपकी जल्दी से जल्दी पूरी की जाएगी।
ओके, सो नेक्स्ट है स्ट्रक्चर ऑफ कैटेगोरिकल प्रोपोजिशन। अब देखो कैटेगोरिकल सिलोजिज्म जो हमने पढ़ा ना, उसके स्ट्रक्चर के बारे में बताई गई चीजें हैं। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट हमने पढ़ लिया, विधेय और विषय हमने पढ़ लिए। अब बात आती है कॉपुला की। कॉपुला वो वर्ड होता है जो कि इन दोनों को, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को जोड़ने में मदद करता है। For example, all clothes are fashionable, सभी कपड़े जो हैं वो फैशनेबल होते हैं। ठीक है, सो ये क्या है, ये सब्जेक्ट है। ये क्या है, प्रेडिकेट है। विषय और विधेय बता दिए। कॉपुला इन दोनों को जोड़ रहा है, तो कॉपुला है आर, कॉपुला इन दोनों को जोड़ने में मदद करता है। अगला आ जाता है फैलेसी। फैलेसी क्या होता है, ये अभ्यास होता है। अब देखो फैलेसीज को यहाँ पर बहुत सारे प्रकार की होती हैं, डिटेल में कवर करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है। सो, कुछ बेसिक सी जो इम्पोर्टेंट फैलेसीज हैं जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछी गई हैं और आगे भी पूछी जाएंगी, उनको ही हम यहाँ पर डिटेल में कवर करेंगे। ठीक है, फैलेसी को ना पहले मैं एक एग्जाम्पल के साथ स्टार्ट करती हूँ। ठीक है, फैलेसी को एक एग्जाम्पल के साथ स्टार्ट करते हैं। सो देखो, मान लीजिए कि मैं आपको बोल रही हूँ कि मुझे आंसर बताइए, मुझे ये बताइए। मान लीजिए हम ऑफलाइन सेशन में, ऑनलाइन सेशन नहीं है, ऑफलाइन क्लास चल रही है, आप मेरे सामने हो, मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा और आप पूरी क्लास ने मुझे इग्नोर कर दिया, मेरी बात का जवाब ही नहीं दिया, या फिर आप लोगों ने क्या कर दिया, आप लोगों ने जो है मतलब बात को ही चेंज कर दिया, लेकिन मेरी बात का आंसर नहीं दिया, मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, तो वो क्या कहलाता है, वो फैलेसी कहलाता है कि आपने मुझे भ्रम में थोड़ा सा डालने की कोशिश की। ओके, आप लोगों ने क्या किया, मुझे थोड़ा सा भ्रम में डालने की कोशिश की और मेरी बात का जवाब नहीं दिया। ये एक बेसिक से प्रकार की फैलेसी होती है। ठीक है, सो फैलेसी एक एरर होता है किसी भी आर्ग्यूमेंट में that deceives our mind. It is a defect in an argument. किसी भी आर्ग्यूमेंट में कोई डिफेक्ट होता है that consist of something other than merely false premise. अब देखो, मैंने आप लोगों को मान लीजिए दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, दो सहेलियां, दो दोस्त आपस में बात कर रहे हैं। एक ने कुछ बात बताई कि तुमको पता है आज मेरा यूजीसी नेट का एग्जाम था, उसमें ये ये क्वेश्चन आए थे। दूसरी ने सुना, बात को अच्छे से सुन लिया, लेकिन वो ना इससे किसी और बात को ही बताने लग गई। उन्होंने इनकी बात का रिप्लाई नहीं किया कि आपका एग्जाम कैसा हुआ, कैसा आया था, उन्होंने अपना ही बता दिया कि आज से दो साल पहले मैंने भी नेट एग्जाम दिया था, और करते करते वो बात ही चेंज हो गई। ठीक है, तब को उनको बीच में कोई तीसरा फ्रेंड मिल गया, बात क्या हो गई, एग्जाम की बात चल रही थी वो खत्म हो गई। तो ये भी एक प्रकार की फैलेसी होती है, भ्रम होता है कि हम कुछ और चीज के लिए बैठे थे, कुछ और करना चाहते थे, लेकिन अनजाने में ही सही, लेकिन हम कहीं और पहुंच गए, कुछ और हो गया। फैलेसी दो प्रकार की होती है, फॉर्मल और इनफॉर्मल।
ठीक है, सो स्टूडेंट्स जैसे मैंने आपको बताया फैलेसीज को बहुत ज़्यादा फैलेसीज हैं, सबको यहाँ पर कवर करना पॉसिबल नहीं होता, तो मैं यहाँ पर आपको सिर्फ नाम बता देती हूँ, आप नोट कर लीजिए। एंड अगर आपने मेरी फैलेसीज वाली डिटेल्ड वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। कमेंट कर दीजिए, लिंक आप लोगों को मिल जाएगा कि फैलेसीज क्या क्या होती हैं, कैसे अलग अलग फैलेसी को याद रखा जा सकता है, ठीक है। तो एक फैलेसी आती है red herring fallacy. Red herring fallacy जिसको इंग्लिश में डेलिबरेट डाइवर्जन भी बोला जाता है। ओके, जानबूझकर अगर हम किसी बात को दूसरी तरफ घुमा देते हैं तो उसको डेलिबरेट डाइवर्जन कहते हैं। रेड हियरिंग फैलेसी, हियरिंग मतलब सुनना, रेड हियरिंग मतलब नहीं सुनना, कि हमने सुनकर भी उस बात को अगर इग्नोर किया, बात को बदल दिया, वो रेड हियरिंग फैलेसी होती है, ठीक है। जैसे कि घर में कई बार पेरेंट्स बोलते हैं कि आप लोगों के एग्जाम की तैयारी कैसे चल रही है, तो हम उनको ये नहीं बोलते कि अच्छी चल रही है या बुरी चल रही है। हमने क्या किया, हमने उनके सवाल का जवाब ये दे दिया कि तैयारी करने में तो बच्चों को छह सात साल भी लगते हैं, एग्जाम बहुत टफ होता है। उन्होंने एग्जैक्ट आंसर नहीं दिया लेकिन बात को बदल दिया। तो इसमें भी रेड हेरिंग फैलेसी भी दो प्रकार की होती है। एक वो होती है जिसमें हम थोड़े से जवाब को बदल देते हैं, टॉपिक को चेंज नहीं करते, बस थोड़ी सी बात को घुमा देते हैं, लेकिन वो उसी टॉपिक से रिलेटेड होता है। जैसे कि अभी मैंने एग्जाम्पल दिया कि उन्होंने ये नहीं बताया कि तैयारी उनकी कैसी चल रही है, लेकिन उन्होंने बात एग्जाम की ही की, लेकिन कुछ और की, ठीक है। दूसरा होता है जिसमें उससे रिलेटेड डाइवर्जन नहीं होता। अब किसी को मान लीजिए एक बच्चा खिलौने के लिए रो रहा है कि मुझे ये खिलौना चाहिए, तो उसकी मम्मी ने क्या किया, उसकी मम्मी ने बोल दिया कि चलो घर पर बहुत अच्छा खाना तुम्हारे लिए इंतजार कर रहा है, या फिर घर पर चलो तुम्हारे लिए एक नई ड्रेस मैंने लाकर रखी है। तो वो क्या हो गया, उन्होंने बच्चे का माइंड डाइवर्ट करने के लिए, उनका ध्यान खिलौने से हटाने के लिए बात को ही बदल दिया। तो वो आती है red herring fallacy, deliberate diversion, जिसमें जानबूझकर हम बात का मोड़ ही बदल देते हैं। उसके बाद अगली फैलेसी आती है जिसका नाम है straw man fallacy. Straw man fallacy, ठीक है। अगर हमें पता होता है कि एक सामने वाला पर्सन झूठा है, सॉरी एक सामने वाला पर्सन सच बोल रहा है, लेकिन हमारे पास कोई लॉजिक नहीं होता, कोई सबूत नहीं होता कि हम उस पर्सन को सत्य ही मानकर चलें, तो इसके लिए हमें उसको झूठा मानना पड़ता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, झूठा हम उसको जानबूझकर, सॉरी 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 इस चीज को फिर से देखते हैं।
स्ट्रॉ मैन फैलेसी क्या बोलती है? अगर हमें पता होता है कि सामने वाला बच्चा सत्य बोल रहा है, मान लीजिए टीचर और स्टूडेंट है, टीचर ने आपको कुछ पढ़ाया और कोई टॉपिक गलत हो गया गलती से, कोई क्वेश्चन गलत हो गया गलती से, अब स्टूडेंट्स ने यहाँ पर इकट्ठे होके बोल दिया कि आपने इसका आंसर गलत बताया, ठीक है। अब टीचर को क्या लग रहा है कि टीचर को थोड़े टाइम बाद समझ आ गया कि हाँ ये क्वेश्चन मुझसे गलती से गलत तो हो गया, लेकिन मैं तो टीचर हूँ, बच्चों के सामने अगर ऐसा हो गया कि मैंने गलत पढ़ाया तो मेरी तो यहाँ पर इज्जत जाएगी, है ना, मेरी तो यहाँ पर इमेज खराब हो जाएगी, ऐसा होता है। तो उस समय टीचर क्या करेंगे, टीचर बच्चों को, अब इस मामले में तो वो टीचर्स बच्चों को गुस्सा नहीं कर सकते क्योंकि उनको पता है कि बच्चे बिल्कुल सही बोल रहे हैं। तो इस टाइम पे टीचर क्या करेंगे, बच्चों को कुछ नीचा दिखाने के लिए या डाउन फील करवाने के लिए या उनको चुप करवाने के लिए बात ही बदल देंगे और कोई ऐसा टॉपिक उठा लेंगे जिसको कि, जिससे कि वो उसको डिफीट कर सकें। एक एग्जाम्पल लेते हैं, टीचर को स्टूडेंट ने बोल दिया कि मैम आपने ये गलत पढ़ाया था, ठीक है। टीचर को कहीं ना कहीं थोड़ी देर बाद रियलाइज हो गया कि गलत पढ़ाया, लेकिन टीचर अपना ईगो सेटिस्फाई करने के लिए इस बात को मान नहीं रहे कि उन्होंने वो गलत पढ़ा दिया था। और टीचर ने क्या कर दिया, टीचर ने बच्चों को इस तरीके से बोल दिया कि मैं तो देखना चाहती थी कि तुम क्लास में कितने अटेंटिव हो, ये देखने के लिए मैंने जानबूझकर ही आपको गलत आंसर बताया था। तो टीचर ने क्या किया, अपना एक ईगो मेंटेन करने के लिए, एक अपना अपर हैंड सेट करने के लिए थोड़ा सा बात को बदल दिया और उस बच्चे के किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर जो है वो पॉइंट आउट करने वो लग गए। ओके, इसके बाद आती है यहाँ पर आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट द पर्सन, किसी पर्सन के आर्ग्यूमेंट पे हम कैसे यहाँ पर करते हैं, appeal to ignorance, fallacy of division, hasty generalisation fallacy, ये सब प्रकार है। मिसिंग द पॉइंट, ये भी एक फैलेसी होती है। हर एक चीज को अगर डिटेल में देखने लगे तो समय जाएगा, बाकी के टॉपिक्स मिस हो जाएंगे, तो इस पे एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी है, आप उसको देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है इंडियन लॉजिक, भारतीय तर्क क्या होता है। सो भारतीय तर्क में, ठीक है, भारतीय तर्क में दो चीजें होती हैं, वो दो चीजें होती हैं, एक होता है ऑर्थोडॉक्स, एक होता है अनऑर्थोडॉक्स। अब ये ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है आस्तिक वेदास। आस्तिक वो लोग होते हैं जो कि भगवान और वेद पुराण इन सब चीजों में मानते हैं। भारत में कई लोग ऐसे हैं जो कि मानते हैं कि वेदों पुराणों में जो कुछ भी लिखा है वो बिल्कुल सत्य है,
इसके अलावा कुछ भी नहीं होता, यही चीजें हमारे जीवन में होती हैं और यही हमारा जीवन है। तो वो होते हैं ऑर्थोडॉक्स। और अनऑर्थोडॉक्स होते हैं नास्तिक लोग, जो कि वेद पुराण भगवान ये सब चीजों में नहीं मानते। उनको लगता है कि अपना कर्म कीजिए, अपना काम कीजिए और यही एक जीवन होता है। सो जो आस्तिक लोग होते हैं, जो वेद पुराण में मानते हैं, उसमें कुछ फिलोसफीज आती हैं, जैसे न्याय फिलोसफी, वैशेषिका, मीमांसा जिसको पूर्व मीमांसा भी कहते हैं, सांख्य फिलोसफी, योगा फिलोसफी और उत्तर मीमांसा जिसको वेदांत के नाम से जाना जाता है। वहीं नॉन वेदास में आता है बुद्धिस्ट, जैनिज्म और चारवाक यानी कि भौतिकवादी। तो ये जो लोग होते हैं, आपने देखा होगा बुद्धिस्ट लोग, जैन लोग मंदिर मस्जिदों में नहीं जाते, मंदिर और कहीं नहीं जाते। ये लोग अपने शांत रहते हैं, अपने ही में लगे रहते हैं, अपने काम पे ध्यान देते हैं, ना इनको फालतू में कुछ। आपने इनको कभी देखा है कि बहुत मंदिरों में जा रहे हैं, जगराता हो रहा है, कुछ हो रहा है? कुछ भी नहीं। ये लोग वेद पुराण भगवान इन सब में इतना मानते ही नहीं है। इनको लगता है अपने कर्म कीजिए वही काफी है। ओके, इसके बाद अगला आता है प्रमाण। सो प्रमाण में सबसे पहली चीज तो आपको यहीं पर ये याद रखनी है कि प्रमाण होते हैं छह प्रकार के इंडियन लॉजिक के हिसाब से, ठीक है। तो उसमें होते हैं छह प्रकार के प्रमाण, जिसमें पहला है प्रत्यक्ष। हर एक चीज को आगे डिटेल में बताऊंगी। पहला होता है प्रत्यक्ष, संस्कृत शब्द है प्रत्यक्ष, हिंदी में इसको परसेप्शन कहा जाता है। उसके बाद आता है अनुमान यानी कि इन्फेरेंस। उसके बाद आ जाता है उपमना यानी कि कंपैरिजन, शब्द वर्बल टेस्टिमनी, अर्थपत्ति इम्प्लीकेशन और अनुपलब्धि नॉन एप्रीहेंशन, ठीक है। सो, इसी चीज को हम डिटेल में देखते हैं। सो, प्रत्यक्ष का मतलब होता है जो चीज हमारे सामने है। आपने ये शब्द सुना होगा कि प्रत्यक्ष को कभी भी प्रमाण की जरूरत नहीं होती है, है ना। तो प्रत्यक्ष जो चीज हमारे सामने है, अब कोई इंसिडेंट होता, मैंने अपने सामने देख लिया, अपनी आंखों के सामने देख लिया, तो उसके लिए मुझे किसी को कोई सबूत देने की जरूरत नहीं होती है। ये मतलब होता है प्रत्यक्ष का, ठीक है। ये एक ऐसा प्रमाण होता है जो कि हमारे सेंस ऑर्गन्स को यूज करता है, हमारी इंद्रियों का प्रयोग करता है। कोई चीज अगर मैंने अपनी आंखों से देखी, अपने कानों से सुनी, ठीक है, अपने खुद मैंने सामने उसको होते हुए देखा है, तो उस चीज के लिए मुझे किसी को भी सत्य साबित करने के लिए जो है सबूत की जरूरत नहीं होती, ये इसमें बोला जाता है। कोई चीज है जिसको मैंने खुद टच करके देखा वो सॉफ्ट है या हार्ड है, मैंने अगर खुद टच कर लिया कि वो सॉफ्ट है तो मैं किसी को उस चीज का प्रमाण क्यों दूं, ठीक है। वहीं अगर मैंने किसी फूड को, कोई मुझे बोल रहा है कि फूड बहुत अच्छा होता है, खाकर देखिए, मैंने अगर उस फूड को पहले से खा लिया है, मुझे वो अच्छा नहीं लगा है, तो उस चीज का भी मुझे क्या है, मुझे पता है, मैंने खुद उसको टेस्ट किया। तो जहां पर भी हमारी इंद्रियां इन्वॉल्व होती हैं
वहां पर क्या होता है? वहां पर प्रत्यक्ष होता है। दूसरी चीज आ जाती है अनुमना। अनुमान का मतलब होता है गेस करना, असम्पशंस, इन्फरेंस जिसको बोला जाता है, ठीक है। ये कैसा प्रमाण होता है जिसमें कि हम अपने पुराने नॉलेज से, अपने ओल्ड नॉलेज को थोड़ा सा आइडिया लगा करके किसी चीज का कंक्लूजन निकालते हैं। अब कोई प्रॉब्लम आपके सामने अगर आती है तो आप लोग क्या करते हो, उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए कुछ अपने दिमाग में जो आपके पास आइडियाज होते हैं उसको यूज करके कुछ गेस लगाते हो, है ना, कुछ गेस करते हो। हाइपोथेसिस हमने रिसर्च में पढ़ा था, हाइपोथेसिस लगाते हो जिसको अनुमान कहा जाता है, और सॉल्यूशन तक पहुंचने की कोशिश करते हो। तीसरा आ जाता है उपमना प्रमाण। उपमना का मतलब होता है कंपैरिजन, जहां पर एक चीज को किसी दूसरी चीज के साथ कंपेयर किया जा रहा हो वहां पर उपमना प्रमाण होता है। अगला आता है अर्थपति। अर्थपति दो चीजों से मिलकर बना है, ठीक है। अर्थपति दो चीजों से मिलकर बना है, एक होता है अर्थ, ठीक है, यानी कि किसी चीज का अर्थ, किसी चीज का मीनिंग, और पति यानी कि उत्पत्ति, दो चीजें होती हैं। देखो इसको लिखकर बताती हूँ। अर्थपति दो चीजें हैं, अर्थ प्लस उत्पत्ति या फिर अर्थ की उत्पत्ति। किसी भी वर्ड का यहाँ पर मीनिंग जो है वो जनरेट किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, हमने जो सुनी सुनाई बातें होती हैं, जो बिलीफ्स होते हैं, जो धारणाएं होती हैं, ठीक है, उन सब के बारे में जो हम सुनते हैं हम उसको मान लेते हैं। अर्थपति में ये होता है। अब मुझे किसी ने कोई बात बताई कि वेदों पुराणों में ऐसा होता है, मैंने चाहे वेद पुराण नहीं पढ़े हैं, नहीं सुने हैं, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने उनकी बात को मान लिया। ये एक प्रमाण होता है, किसी की बात को मान लेना एक प्रमाण होता है, ठीक है। अनुपलब्धि, लास्ट है अनुपलब्धि, नॉन एप्रीहेंशन, नॉट अवेलेबल। देखो अनुपलब्धि दो चीजों से बना है, अनु उपलब्धि यानी कि नॉट अवेलेबल, जो चीज उपलब्ध नहीं है, ठीक है। ये होता है absence of knowledge, absence of knowledge इसको कहा जाता है अनुपलब्धि, ठीक है। सो एब्सेंस ऑफ नॉलेज, जहां पर हमें ज्ञान ही नहीं है। अब किसी जगह पर हमें किसी पर्टिकुलर चीज का अगर ज्ञान नहीं है तो उसको अनुपलब्ध कहा जाएगा। एक यहाँ पर मिस हो गया शब्द। शब्द क्या होते हैं? शब्द को इंग्लिश में वर्ड्स बोला जाता है। वर्ड्स जहाँ पर यूज किए जाते हैं वो वर्बल चीज होती है, कम्युनिकेशन में हमने पढ़ा है। सो वर्बल टेस्टिमनी मतलब शब्द, किसी के शब्दों पर हम कैसे विश्वास कर रहे हैं, ठीक है, किसी के शब्दों पर ही विश्वास करके हम कोई डिसीजन ले लेते हैं, उस चीज को शब्द यानी कि वर्बल टेस्टिमनी के नाम से जाना जाता है। ओके ओके स्टूडेंट, सो ये हमने आज कंप्लीट कवर कर लिया है। ठीक है, हमने कंप्लीट कवर कर लिया है Logical Reasoning को भी। इतना भी पढ़ लोगे तो काफ़ी है, सात से छः से सात क्वेश्चंस इतने में से भी आपको एग्जाम में पूछने मिल सकते हैं। पीवाईक्यूज पे ऑलरेडी सेपरेट वीडियोस हैं, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऐड किया हुआ है, उस लिंक में जाकर आप सभी वीडियोस को देखकर फटाफट से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिए।
पेपर वन के साथ साथ पेपर टू प्रिपरेशन पर भी फोकस कीजिएगा। एग्जाम ओरिएंटेड वे में कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें आपको फुल सिलेबस नोट्स और एमसीक्यूज मिलेंगे। इसमें आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देते हैं, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको मदद करता है, बल्कि इसके बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, इसमें से अपना पेपर टू सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है बारह सौ अस्सी रुपये। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जब तक एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता, इंटरव्यू क्लियर नहीं हो जाता, तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.